पाना तिपाता विर्मनी सिख्खा पदंस्माधियानी आदिन दाना विर्मनी सिख्खा पदंस्माधियानी जात तक कथा का पर्चे जो बोधी साहित्य है, बुद्ध का साहित्य है जो भगवान बुद्ध ने जो बताया और जिसको लिखा गया लिपिवद किया गया याद करकर आगे बढ़ाया गया उसका जो अंतिन साहित है यानि कि जो सबसे सरल साहित है वो है छोटी-छोटी कथाएं, कहानिया दरसल धम्द है बहुत सरल भी है और बहुत ज्यादा गुलख भी है यानि कि रहसे मैं भी है गुलक यानि छपावा भी है बच्चों को समझाने के लिए जो उस समय भाड़क होते थे या जो भांड़क होते थे यानि जो भंडार रखते थे सारे साहित्य का सारे धंकी बातों का जिनको भंडारिक भी बोलते थे या भाड़क बोलते थे वो सारे के सारे ही जगे जगे जाके छोटी छोटी सभाएं करते थे घरों में जाते थे एके घर में और वहाँ जो सुरुवात करते थे बच्चों को उनको जातक कथाओं से करते थे जात कथाओं दरसल नाम है इसका बेसी गली जात माने जनम होता है, उत्पत्ती होती है, जात माने पैदा होना होता है और कथा माने कहानी उसकी स्टोरी होती है तो जात और कथा को मिलाके एक सब्द बना जो जातक के नाम से आता है जात और कथा जात कथा या जातक कथा है बाद में पंच तंत्र के नाम से भी जाने जाने लगी पंच तंत्र का मतब है पंच सीर के तत्व यानि जिसके अंदर हत्या नहीं करनी है चोरी नहीं करनी है नशा नहीं करना है जूट नहीं करना है विर्चार नहीं किरना है ये 5 तत्व जिस कहानी के अंदर होते हैं उसको 5 तत्व बोलते हैं और 5 तत्व बार में संस्कारण भासा में 5 तन्त्व बोला गया जो इस कहानी में जानवरों की और जंगल की उपमाये थी, एक्जाम्पिल थे और कहानियों को जंगल बुक के नाम से या जंगल की स्टोरी के नाम से या जो जानरों की कथाएं उनके नाम से प्रच्छत किया गया पूरी दुनिया के अंदर ये जो पांच सील की कथाई हैं पंच तत्व की कथाई हैं या जो जातक कथाई हैं जो बढ़ाई गई हैं और जो बनती रहती हैं विगरती रहती हैं ये कथाई बहुत जादा मशूर हैं अलग अग नामों से पूरी दुनिया में जानी जाती हैं क् कि ये सदाचार की मौरेजिटी की कहानिया हैं सदाचार मतब जो साधा आचरण है जीवन में सत्य का आचरण है सच का आचरण है जो समझदारी का आचरण है जिससे मनुस्य का कल्यान होता है उसको बताने वाली उस बेहवियर को बताने वाली उस बेहवियर पैटर्न को बतान आज भी एंग्रिस में, हिंदी में, दुमेयर भी में, फार्सी में, दुनिया भर की सारी भासाओं में ये कहानिया बहुत ज़ादा रुपांतरित यानि के चेंज हुई हैं, कनवर्ड हुई हैं और उनमें अलगवे भासाओं में बोली और बताय जाती हैं नेट और इंटरनेट इन कहानियों से भरे परे हैं इनका आधार वही है जातक कथाएं जातक कथाएं 500 से उपर लगवग उस समय थी अब की समय तो ये 1000 उस समय है क्योंकि जातक कथाएं बंती भिगरती लियती है अगर किसी कहानी के अंदर पंच ततो है, पंच सील है, मॉरलिटी है लोगों को सदाचार सिखाने का है तो वह जातक कथा में अपने आप जुड़ जाती है कुछ लोग कहते हैं कि ये बुद्ध के जनम की कहानिया है बुद्ध के जन्म की कहानिया ये नहीं परतित होती है क्योंकि जात माने उत्पत्ति और जन्म होता है और कथा माने कहानी है ऐसा कहीं नहीं लेखा हुआ बुद्ध जातक कथा हैं या बुद्ध से जातक कथा हैं क्योंकि बुद्ध ने अपने पिछले जन्मों के वेवार को अनुभव को देखा, जब उन्होंने बोधी ब्रक्ष के नीचे विपसना साध्रा किया, विपसना साध्रा में उन्होंने अपना पीछे का जितना भी सॉफ्टेयर का वर्जन है, यानि जो पीछे से बता रहा है, उसका अनुभव किया, किसी भी जातक कथा में कहीं ऐसा नहीं है कि वो जगे या वो इस्थान आइडेंटिफाई किया गया हो, या खो जा गया हो, या वहाँ जाके उसका अनुवेशन किया हो, कि बुद्ध ने अगर किसी कथा में कोई बताया है, तो वहाँ जाके हम उसकी तहकी कात करें, इन्वेश्टिकेसन करें, कि बुद्ध ने जो कहा है, वहाँ पहले बुद्ध थे या नहीं थे, ऐसा तहीं भी नहीं है, धंब को बिगाडने के लिए, साहित्ते को बिगाडने के लिए, उसमें चबतकार और बुल को बुल बाते हैं, फिक्सियस बाते हैं, जूटी बाते हैं, डाली जाती हैं, ऐसी बाते डाली जाती हैं, जिनका हिश्टि में कहीं आता पता नहीं होता है, अगर ऐसी बाते किसी साहिते में डाली जाती है तो वो साहिते नलन वर्ड हो जाता है अच्छे लोगों का उस पेसे विश्वास उठ जाता है कथाओं का मतलब कथा है, कहानी है, बताने के लिए है, मौरल है, स्टोरी है इसका इत्यास से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि किसी भी जाता कथा में जो स्टार्टिंग है, वो एक राजा या एक समय या एक जंगल या एक बात या एक खेट ऐसे आरभ होती है कोई भी जाता कथा ऐसे आरभ नहीं होती है फलाने प्रदेश के, फलाने आदमी का, फलाना खेत, जुसके पिता का नाम ये, उसके पिता का नाम ये, उसके बच्चे का नाम ये, ऐसा कहीं नहीं है ना ही कोई वसावास कोई समय दिया गया है, ना ही कोई भोगल को इस्तिती दी गई है सारी के सारी बहुत सल भासा हैं दो-तिन करेक्टर के नाम बनाए गए हैं उनके उपर सारी कहानियां बेस हैं इत्यास में दो-तिन करेक्टर के उपर कहानी नहीं बनाए जाती इत्यास जब आरभ होता है तो सबसे पहले समय मांगता है कि यह कहानी या स्टोरी चारे ऐधियास कब के है। समय मांगता है पर उस समय के आस-पास जो घटनाय गटिया है उनको मांगता ह। फिर इधियास उस जगे पे चिन्ध मांगता है। यालि कि जो पुरानी चीज़ें हैं, जो वस्तु हैं, जो आर्केलोजिकल सर्वे चड़ है, जो आर्केलोजिकल सर्वे हैं, जिसमें पुरानी चीज़ें मिलती हैं, ओल्ड सारी चाहे कोई बतन है, चाहे कोई कपड़ा है, चाहे कोई मोती है, उनका अन्मिशन करता है, उनकी आसान नहीं है बुद्ध इधियास हैं इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि उनकी सारी चीज़ें मिलती है एक भारत के अंदर अके लिए बुद्ध ही है जिनकी एक ही चीज़ मिलती है और एक महाविर जैन है जिनके सारे चिन मिलते हैं इधियास बुद्ध से और जैन से ही आरब होता है इसलिए जातक कथाओं को अपने बच्चों को या खुद आप भी जब उनको गहन करें और समझें तो उनको कहानी समझ के गहन करें उसमें जो सदाचार चुपा हुआ है जो पांच सिल्गी बाते चुपी हुए है वो अपने बच्चों को जूटा मालूम और दिखाई परता है इसलिए जातक कथाओं को जो बिहेवर करेक्टर ठीक करने के लिए जो आच्रम ठीक करने के लिए जो चरित्र को ठीक करने के लिए बात कही भी है उसके हिसाब से इसको सीखें धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते है उसको डाउनलोड कर सकते है उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते है या अपनी कमेंट रिक कर सकते है उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते है उसका प्रिंट मैटियल भी बना सकते है उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें टीम 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा कॉपी रैट फिरी थी और हमेसा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज़ दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज़ देंगे, आप धम की सेवा में साहिक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब द थंगं सरेन गच्छामू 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 थंगं सरेन गच्छामू